जैसे कि मैंने बताया कि सेलर मार्केट प्लेस पे सेलर ने अपनी दुकान क्रिएट की, यानी कि कैटलॉग क्रिएट किया।
जी।
तो जैसे मैं एक बायर हूँ या आप बायर हैं, आप किसी भी हमारी जो दस बायर ऐप्स हैं, लेट से पेटीएम की बात कर लेते हैं। आप पेटीएम पे गए, आपने सर्च किया कि आपको कोई लेट से सब्जी खरीदनी है, तो आपने उस पर सर्च किया।
जी।
सर्च करने के बाद आपको जितने भी लोग वो पर्टिकुलर वेजिटेबल बेच रहे होंगे वो कैटलॉग आपको दिख जाएगा।
एब्सोल्युटली।
फिर आप उसमें से एक चूज़ कर लेंगे। चूज़ करने के बाद आप एक आप सेलेक्ट करने के बाद आपका वो ऑर्डर उस सेलर तक पहुंच जाएगा। फिर सेलर क्या करेगा, वो सेलर को ये इन्फॉर्मेशन होगी कि वो सामान कहाँ पहुंचना है, तो वो लॉजिस्टिक्स खरीदेगा नेटवर्क पे, जिससे कि वो उसको पता चलेगा कि वो लॉजिस्टिक्स को बताएगा कि आपको ये सामान मेरे यहाँ से पिक करना है और ये कस्टमर के यहाँ पे पहुँचाना है। और ये पूरी प्रोसेस में ओटीपी वगैरह का भी सुविधा प्रोवाइड की जाती है, जिससे कि ये पता रहे कि जो सामान आपने कस्टमर को देना है वही सामान राइडर पिक करे।